देखने से ही लग रही है ना कि हम इसको मार्केट से लाके एक बर्तन में रखे हैं, पर नहीं फ्रेंड, इसको हमने घर पे बनाए हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप भी बना सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम भी बना रहे हैं, बिगनर भी हैं, तब भी आप इसको बहुत ही अच्छे से ये gulab jamun बन जाएंगे। ये तो सबके फेवरेट होते हैं। तो देखिए हम आपको बनाना सिखाते हैं। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं हम बनाएंगे इसको गिट्स से। तो हमने 175 ग्राम का ये गिट्स ले लिए हैं। तो हम इस पे एक पैकेट पे एक पैकेट फ्री आता है, तो हम एक ही पैकेट का पहले बनाएंगे। तो इसी gulab jamun है जो बहुत अच्छे से बन जाते हैं। अगर आप सूजी का बनाते हैं तो उसको संभालना बहुत फर्स्ट टाइम में मुश्किल हो जाता है। अगर आप एक दो बार बनाते हैं तभी आपसे अच्छे बनेंगे। और इससे आप बनाते हैं गिट्स से तो आपको पहली बार में ही बहुत अच्छे से बन जाएगा और एक भी पीस आपका ख़राब नहीं होगा। तो चलिए हम पहले इसको निकाल लिए हैं एक बर्तन में और यहाँ पे हम ठंडा दूध ले लिए हैं। ये गर्म दूध है और इसको हमने ठंडा कर लिए हैं बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर। और इसमें हम एक एक चम्मच करके इसको हम मिलाएंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। तो ये ध्यान रखिए फ्रेंड, एक ही बार आप दूध मत पलट दीजिएगा, नहीं तो गीला हो जाएगा तो फिर gulab jamun अच्छे नहीं बन पाएगा। फिर आपको बाइंडिंग के लिए कुछ और यूज करना पड़ेगा, इसलिए आप धीरे धीरे ही करके इस तरह से चम्मच से ही डाल के मिक्स करते जाइए ताकि ज़्यादा नहीं हो। तो हमने हाफ कटोरी दूध लिए थे, तो देख सकते हैं थोड़ा सा ड्राई है, तो हम थोड़ा सा दूध और लेते हैं और एक से दो चम्मच और इसमें जाएगा। तो हमने पहले एक चम्मच और फिर से एक चम्मच और डाल दिए थे। तो बस ये हमारा जो बेटर है अच्छे से बाइंडिंग के लेवल तक आ गया है। तो इसको फ्रेंड हम ढक के कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। तो देख सकते हैं हमने लिए थे सिर्फ 2 चम्मच ही दूध यहाँ पे यूज किए हैं। तो टोटल आधा कटोरी दूध लगा है, यानी 4 से 5 चम्मच में आपका अच्छे से डो बन जाएगा। और हम यहाँ पे पहले चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी फ्रेंड्स यहाँ पे हम हाफ के जी चीनी का बना रहे हैं। तो 2 बाउल हमने चीनी लिए हैं। ये मेजरमेंट में ढाई ढाई सौ ग्राम का है। तो और यहाँ पे जितना हमने चीनी यूज किया उतना ही हम क्वांटिटी में पानी भी यूज करेंगे, तब हमारा जो चाशनी है बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, ना ज़्यादा गाढ़ी ना पतली। और फ्रेंड्स चाशनी को ज़्यादा पकाना भी नहीं है, जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाएगा और 2 से 3 मिनट तक ही इसको पकाएंगे और बस हमारा चाशनी तैयार हो जाएगा। हल्की सी चिपचिपी रहनी चाहिए, ना इसको एक तार का बनाना है और ना ही जमने की कंसिस्टेंसी तक बनाना, बस हल्की सी चिपचिपी रहेगी तब तक ही इसको दो से तीन मिनट तक चीनी जब मेल्ट हो जाए तब आप इसको पका लीजिए, बस चाशनी तैयार है। और यहाँ पे हम दो इलायची क्रश करके डाल दिए हैं। तो देख सकते हैं जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तो हमारा चीनी देखिए ऑलमोस्ट पिघल गया है तो हमारा चाशनी तैयार है। तो इसको हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देते हैं। चलिए आगे का प्रोसेस देखते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो डो है अच्छे से फूल गया है। दस से पंद्रह मिनट हो गए थे। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से डो के फॉर्म में लाएँगे। हाथों की मदद से अच्छे से इसको मसल मसल के इसको हम चिकना करेंगे। उससे पहले हम एक चम्मच यहाँ पे घी डाल दिए। घी से होगा क्या, ये कोई भी बर्तन में चिपकेगा नहीं, हाथ से भी नहीं लगेगा और डालते भी नहीं है घी तब भी नहीं लगेगा, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से स्मूथ रहता है। अगर आप इसका बाइंडिंग करते हैं तो अच्छे से हो जाता है, और अगर आप घी एक चम्मच डाल देते हैं तब तो कुछ भी नहीं लगेगा हाथ में और थाली में। तो ये ऑप्शनल है, घी डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से ये बाइंडिंग हो रहा है। तो इसको बहुत ही अच्छे से इसका बाइंडिंग करना है ताकि इसमें कोई क्रैक नहीं रहे आटा में। जब इसका आप गोली बनाएं तो अच्छे से बन जाए। तो आटा में फ्रेंड थोड़ा बहुत क्रैक रहता है, कितना भी मसलिए, अगर आप इसका गोली बना रहे हैं तब आप इसको अच्छे से बनाइए, बिल्कुल स्मूथ चिकना सा। तो हमने थोड़ा सा घी हाथों में लगा के ही बनाए हैं ताकि ये अच्छे से बिल्कुल प्रॉपर चिकना हो, कहीं से भी क्रैक ना रहे, तभी जो हमारा gulab jamun है अच्छे बनेगा। जब तलेंगे तो फटेगा नहीं। तो दिखाते हैं आपको, अगर ये लॉन्ग शेप में बनाना चाहें तो इस शेप में भी हल्का सा इस तरह से बना सकते हैं। तो आपको एक गोल भी बना के दिखा देती हूँ। तो इसका बस एक ही बात का ध्यान रखें कि कहीं से क्रैक नहीं रहना चाहिए, नहीं तो फ्राई करते टाइम फट जाएंगे। बस इतना ही इसका ध्यान रखना है। तो देख सकते हैं हमने जो गोला बनाया है कितना अच्छा बना है, कहीं से क्रैक नहीं है। तो बस इसी तरीके से हम सारे को बना के आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं हमने छोटे बड़े यहाँ पे तीस पीस हो गए हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ रहता है कि चालीस पीस बन जाते हैं, पर आप बहुत छोटा छोटा बनाइएगा तभी आपका चालीस पीस बनेगा। तो हमने थोड़ा सा बड़ा छोटा बना दिए हैं तो तीस पीस हमारा बन गया है। तब चलिए इसको हम फ्राई करते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने एक कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। आप चाहें तो जो फ्राई पैन रहता है उसमें भी तल सकते हैं। तो सभी के पास वो फ्राई पैन घर में रहता नहीं है, इसीलिए हम सोचे कि हम इसको कढ़ाई में भी आपको बना के बताएं। तो तेल ज़्यादा गर्म नहीं रहना चाहिए, मीडियम ही रहना चाहिए और ज़्यादा कम गर्म भी नहीं रहना चाहिए। तो हमने पहले एक को डाल के देख लिए हैं कि फट तो नहीं रहा है हमारा जो डो है अच्छे से मैश हुआ था कि नहीं, तो इसको हम डाल दिए हैं और एक से दो मिनट तक पहले हम तेल में इसको रहने देते हैं और उसके बाद हम सारा डालेंगे। तो इसको gulab jamun को आपको बिल्कुल टच नहीं करना है, बस एक चम्मच की हेल्प से ही आपको घुमाते रहना है इसको, ताकि ये चारों तरफ प्रॉपर इसमें एक अच्छा सा कलर आए। तो देख सकते हैं ये कुछ भी नहीं हुआ है, फटा है। तो हम जो भी है उसमें हम थोड़ा सा पीस ऐड कर दीजिए हैं। और यहाँ पे एक बात का और फिर से ध्यान रखिए कि बहुत भर के भी आप डाल नहीं दीजिए, बस पाँच से छः gulab jamun एक बार में तलिए। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो नहीं तो संभालना मुश्किल हो जाएगा, फट भी सकता है। अगर आप बिगनर हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा किस प्रोसेस से कैसे करें। तो बस देखिए, आप बहुत कम ही एक बार में डालिए। उसके बाद जब आप एक बैच तैयार कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, तब आप ज़्यादा डाल के भी फ्राई कर सकते हैं। तो हमने फ्रेंड्स बहुत सारा एक बार में डाल दिए क्योंकि हम दो तीन बार बनाए हैं तो हमको पता है किस तरह से बनाना है। तो बस यहाँ पे कुछ भी टच इसको नहीं करेंगे और तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद देखिए हल्का सा कलर आ गया था, तब हमको इसको चम्मच से इस तरह से घुमाना है और gulab jamun को बिल्कुल टच नहीं करिएगा। और देख सकते हैं कितना ये फूल के बड़ा भी हो रहा है, तो इसका कलर भी कितना। और gulab jamun आपको ब्लैक कलर में चाहिए तो आप ज़्यादा डार्क कर दीजिए, और आपको कम कलर में चाहिए तो हल्का सा इसी कलर में निकाल लीजिए, तब आपका gulab jamun बहुत अच्छा कलर लेके आएगा। तो बस हम निकाल लेते हैं, अब हम ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। तो एक एक करके हम पीस निकाल लेंगे इसको। अब ये बिल्कुल टूटेगा नहीं क्योंकि ये अच्छे से फ्राई हो गया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका जो शेप है बिल्कुल डबल डबल हो गया, कितना बड़ा बड़ा। तो इसको हम निकाल के एक प्लेट में रखेंगे और डायरेक्ट चाशनी में हम डाल देंगे। और चाशनी फ्रेंड ज़्यादा ना गर्म रहना चाहिए ना ठंडा, हल्का सा गुनगुना रहना चाहिए ताकि ये जल्दी से चाशनी को ऑब्जर्व कर ले। और इसको ऑब्जर्व करने में फ्रेंड दो घंटा लग जाते हैं, तभी ये अंदर तक चाशनी जा पाती है ठीक से। तो देख सकते हैं हम एक एक पीस ही निकाल रहे हैं और इसी प्रोसेस से हम अगला बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितना आसान है gulab jamun बनाना। घर पे आप बिगनर है तब भी आप इसको आराम से बना सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है।
आप फुल वीडियो वॉच करिए और देख के आराम से बना सकते हैं। तो हमने सारे gulab jamun को यहाँ निकाल लिए हैं और बस इसी प्रोसेस से हम सारे gulab jamun को फिर से डाल देते हैं और सेम प्रोसेस से ही फ्राई करेंगे। जैसे हमने डाल के तीन से चार मिनट छोड़ देंगे लो फ्लेम पे ही। हाई फ्लेम पे बिल्कुल मत इसको पकाइएगा क्योंकि ऊपर से ये ब्राउन हो जाएँगे, अंदर से बिल्कुल कच्चा रह जाएगा तो खाने में बिल्कुल बेकार सा हो जाएगा। तो बस इतना सा ध्यान रखिए कि आप इसको लो फ्लेम पे ही पकाइए। अब देखिए फ्रेंड, पहले जो हमने एक तले थे उसको हमने पहले ही चाशनी में डाल दिए हैं। अब जो हमने निकाले हैं अभी, अब सारे gulab jamun को इसमें डाल देंगे और एक से दो घंटा तक इसी प्रोसेस से छोड़ देंगे। इसको निकालना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, बस हल्का सा इसको इस तरह से कर देते हैं। जब ये चाशनी पी लेगा तो ये बिल्कुल अंदर बैठ जाएगा और जब तक नहीं पूरा चाशनी ये पिएगा तब तक ऊपर ही तैरता रहेगा। तो आपको पहचान करने में आसानी होगी कि gulab jamun अंदर गया कि नहीं तले में। तो आप समझ जाइएगा कि ये प्रॉपर चाशनी पी चुका है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, एक ही घंटा बाद आपको हम दिखा रहे हैं। तो हमारा जो चाशनी है कितने अच्छे से बिल्कुल ऑब्जर्व कर लिया है और देखिए सारे तले में बिल्कुल जाके बैठ गया है और लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसे। तो एक पीस फ्रेंड्स आपको हम निकाल के दिखाते हैं कितना चूसी, कितना जूसी है। तो देख सकते हैं कितना जूसी है, कितना सॉफ्ट है और अंदर से भी आपको हम काट के दिखाएँगे कितना ये सॉफ्ट है और अंदर तक बिल्कुल चाशनी गया है। और इसका जो शेप है देखिए कितना ये अंदर तक गया, तभी आपको इतना सॉफ्ट सॉफ्ट दिख रहा है। तो आपको एक पीस हम कट करके भी दिखाते हैं कि अंदर तक बिल्कुल चाशनी गया है। और देखिए चाशनी भी कितनी गाढ़ी है, अगर पतली रहती तो पूरा प्लेट में फैल जाता है। इसीलिए आपको हम थोड़ा सा दिखाएं चाशनी डाल के कि इस आप मेजरमेंट से बनाते हैं तो आपका जो चाशनी है बिल्कुल अच्छी बनेगी। और पूरा वीडियो को फॉलो करिएगा तो आपका फर्स्ट बार में ही आपका gulab jamun बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो कट करके भी दिखाएं, अंदर से बिल्कुल जाली बनी थी और अंदर तक चाशनी गया था। तो I hope.